महामारी के दौर में आम आदमी जहां आमदनी अठन्नी और खर्चा रुपया से जूझ रहा है, ऊपर से महंगाई की मार भी झेल रहा है, तो वहीं एक और परेशानी है और वो है Income Tax Return भरने की। लेकिन अब आयकर विभाग ने आम आदमी को थोड़ी सी राहत देने का ऐलान किया है। तो दिखाते हैं आपको कि आयकर विभाग ने क्या राहत दी है।
आयकर रिटर्न करने की आखिरी तारीख 30 नवंबर 2020 निर्धारित की गई थी, लेकिन अब महामारी के कारण आयकर विभाग ने रिटर्न भरने की अंतिम तिथि बढ़ा दी है। आयकर विभाग ने रिटर्न भरने की अंतिम तिथि 31 नवंबर से बढ़ाकर 31 दिसंबर 2020 तक कर दी है। जानकारी के अनुसार अब आम नागरिक जिन्हें अपने रिटर्न के साथ ऑडिट रिपोर्ट नहीं लगानी पड़ती थी, वो साल 2019-20 के लिए अपना रिटर्न 31 दिसंबर 2020 तक दायर कर सकते हैं। जिन टैक्स पेयर्स के रिटर्न में ऑडिट रिपोर्ट लगानी पड़ती है, उनके लिए IT return दाखिल करने की अंतिम तारीख 31 जनवरी 2021 तय की गई है। इसके अलावा टैक्स विवादों के निपटान के लिए लाई गई विवाद से विश्वास योजना का लाभ भी बिना किसी अतिरिक्त शुल्क के 31 दिसंबर 2020 तक बढ़ा दिया गया था। आयकर विभाग की तरफ से जारी बयान में कहा गया है कि महामारी के दौर में रिटर्न की तारीख बढ़ा देने से व्यापारियों, प्रोफेशनल्स, वेतनभोगी और अन्य करदाताओं को फायदा होगा। चूंकि इस समय हर चीज पर प्रतिबंध है, ऐसे में Income Tax Return के लिए जरूरी कागजात जुटाने में भी परेशानी होगी। इसके साथ ही सरकार ने वित्त वर्ष 2019 और 20 के लिए डिडक्शन के दो और विकल्प को सामने रखा है। ऐसे में अगर आप रिटर्न फाइल करने जा रहे हैं तो आप इसका फायदा उठा सकते हैं। अगर आपने किफायती घर और इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदा है, उस पर भी डिडक्शन का लाभ मिलता है। किफायती घर पर होम लोन के इंटरेस्ट पेमेंट में डेढ़ लाख तक की छूट अलग से मिलती है। इसके अलावा इलेक्ट्रिक व्हीकल खरीदने के लिए कार लोन पर इंटरेस्ट पेमेंट में डेढ़ परसेंट की छूट मिलती है। db live ki report.